दोस्तों, आज अपन बात करने वाले हैं luminous आई क्रूज 4500 inverter के बारे में। ये inverter एक सुपर टेक्नोलॉजी व सुपर डिज़ाइन के साथ में बनाया हुआ है। इस inverter की क्या फीचर्स हैं, विशेष खास बात इसकी ये है कि ये inverter तीन बैटरी के साथ भारी लोड को चला सकता है। इसकी कैपेसिटी 4000 वीए है और इसके साथ में ही इस पर जो अपन लोड चलाते हैं वो 3200 वाट तक का लोड अपन चला सकते हैं। इसमें भारी लोड यानी कि अपनी AC चला सकते हैं आप, उसके बाद में जो डोमेस्टिक वाटर पंप है उसे चला सकते हैं, रेफ्रिजरेटर चला सकते हैं, गीजर चला सकते हैं, वॉशिंग मशीन चला सकते हैं, यानी कि तीन किलोवाट तक का लोड इस inverter पे आप चला सकते हैं। लेकिन उधर अगर अपन देखते हैं मार्केट में तो चार किलोवाट या तीन किलोवाट लोड चलाने के लिए हमें चार बैटरी की जरूरत पड़ती है, तो यहाँ पे तीन बैटरी में काम होता है। तो चलते हैं अपन इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और उसके बाद में जानते हैं क्या इसमें फीचर्स हैं और क्या नई नई टेक्नोलॉजी है। चलिए अब अपन इसमें फीचर्स के बारे में जानकारी लेते हैं। सबसे पहले मैं इसको ऑन करके आपको दिखाता हूं कि इसमें क्या-क्या फीचर्स है। तो ऑन करने के लिए आपको यहाँ पर एमसीबी दी गई है, डीसी एमसीबी। अब आप आगे की साइड में आइए। आगे की साइड में यहाँ पर फ्रंट में इर्गोनोमली प्लास्टिक का बना हुआ फ्रंट है। अब यहाँ पर आप कोने में आएंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको आई क्रूज 4500 इसका मॉडल नंबर है। इसके साथ में यहाँ पर बारकोड है। इसके बाद में यहाँ पर आपको मिलता है ऑन और ऑफ का स्विच, तो यहाँ से आप इसको ऑन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको यूजर फ्रेंडली डिस्प्ले मिल जाती है। इस डिस्प्ले में आप डिजिटल डिस्प्ले है ये, यहाँ पर आप बैकअप टाइम देख सकते हैं, चार्जिंग डिस्चार्जिंग देख सकते हैं। जैसे यहाँ पर ये आपको साइन दिख रहा है, अगर ये नीचे की तरफ जा रहा है तो बैटरी डिस्चार्ज हो रही है, ऊपर की तरफ जा रहा है तो चार्ज हो रही है ये बैटरी। यहाँ पर आपको चार्जिंग कनेक्ट है या नहीं है वो साइन दिख जाता है। यहाँ पर आपको percentage of running load inverter, यहाँ पर आपको यानी कि कितना प्रतिशत लोड रनिंग चल रहा है अभी। इसके बाद में इको मोड और यूपीएस मोड का, जैसे अभी इको मोड है इसको आप चेंज भी कर सकते हैं। इन दोनों स्विच को आपको प्रेस करना है। इसको प्रेस करने के बाद फिर आपको यहाँ पर ये डाउन स्क्रॉल है, इसको प्रेस करना है, यूपीएस आएगा और इसको क्लिक करना है तो यूपीएस मोड में हो जाएगा। इसके बाद में यहाँ पर आप बैटरी सेलेक्ट कर सकते हैं, कौन सी बैटरी है। जैसे अभी ट्यूबलर आ रहा है, जैसे एसएमएफ है, तो इसको आप ऊपर नीचे करके सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी हमारे पास ट्यूबलर बैटरी है, ट्यूबलर पर क्लिक करके इसको कर सकते हैं।
इसके बाद में जैसे अभी 150 AH दिखाई दे रहा, अगर यहाँ पर कैपेसिटी आपके 200 AH है तो इसको यहाँ से आप बढ़ा सकते हैं। ये बढ़ रहा है अभी हमारे पास 150 है तो 150 ही रखेंगे हम। इसके बाद में आप इसको एंटर कर दीजिए। अब यहाँ पर आप सुपर कनेक्टिविटी इंडिकेशन जीएसएम का भी आपको ऑप्शन दिखने को मिलता है। इसके बाद में यहाँ पर बैटरी चार्जिंग डिस्चार्जिंग का मिल जाता है और यहाँ पर इस साइड में आपको मेंस अवेलेबल इंडिकेटर और फॉल्ट एंड ओवरलोड इंडिकेशन भी आपको देखने को मिल जाता है। अब अगर अपन इसमें प्रोटेक्शन की बात करते हैं तो काफ़ी सारे प्रोटेक्शन दिए गए हैं इसमें। आ, सबसे बढ़िया प्रोटेक्शन लगा है इसमें नो लोड शटडाउन, वो भी आप यहीं से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। नो लोड शटडाउन यानी कि जब आपके inverter पे कोई भी लोड नहीं हो तो ऑटोमेटिक बंद हो जाए, या फिर आपको बंद नहीं करना है तो भी आप इनेबल और डिसेबल यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद में ओवरलोड प्रोटेक्शन है, ओवर टेम्परेचर प्रोटेक्शन है, काफ़ी सारे प्रोटेक्शन इसमें देखने को मिलते हैं आपको। यहाँ पर सबसे पहले आपको कोने में कम्युनिकेशन पोर्ट मिल जाता है। इसके बाद में यहाँ पर आपको बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल और नेगेटिव टर्मिनल के दो वायर मिल जाते हैं, जिसको हमने अभी तीन बैटरियों के साथ कनेक्ट किए हैं। ये 36 वोल्ट का inverter है, इसलिए इसमें तीन बैटरी बहुत ज़रूरी होती है। लेकिन अगर मार्केट में जाते हैं आप तो 4000 वीए का inverter चलाने के लिए चार बैटरी की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ सिर्फ आपको तीन बैटरी की ही ज़रूरत पड़ती है। यानी कि पूरे सेटअप में आपको 10 से बारह हज़ार रुपये एक बैटरी का यहाँ पर सेव हो जाता है। यहाँ पर अपन देखते हैं तो ये S M F battery, flat plate battery, tubular battery, सारे बैटरी यहाँ पर सब। इसके बाद यहाँ पर दो कूलिंग फैन मिलते हैं, जिसका काम है इस inverter को हीटिंग होने से बचाएं। यहाँ पर आप नीचे के साइड में आते हैं तो एक एमसीबी मिलती है जो डीसी एमसीबी है। इस साइड में आएंगे आप तो यहाँ पर ऐसी एमसीबी मिलती है। यहाँ पर इन दोनों एमसीबी का ये काम रहता है कि कहीं पर भी शॉर्ट सर्किट हो तो ये एमसीबी ट्रिप हो जाएगी। नीचे के साइड में आप आएंगे तो यहाँ पर आपको इनपुट का ऑप्शन मिलता है और आउटपुट का ऑप्शन मिलता है और ग्राउंड अर्थिंग का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर हमने दो वायर कनेक्ट किए हैं जो लाइन इन और न्यूट्रल ये इनपुट के हैं, जहां पर बैटरी चार्ज करने के लिए काम में लेंगे। दो वायर यहां पर कनेक्ट करेंगे हम कि जहां से अपन को लोड चलाने के लिए आउटपुट लेना है।
यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिलता है टीडीआर। टीडीआर का अर्थ होता है टाइम डिले रिले। इसका उपयोग हम जब हमारे घरों में एसी के लिए किया जाता है।
अगर आप चाहते हैं कि ग्राउंड अर्थिंग सीधा यहाँ पर आप कनेक्ट करें तो ये यहाँ पर टर्मिनल है, इससे कनेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों अब बारी आती है प्रैक्टिकल की। तो प्रैक्टिकल में सबसे पहले आपको जो तीन बैटरी है उसको तैयार करना पड़ेगा। इसके साथ में आपको यहाँ पर
वाटर लेवल इंडिकेटर आते हैं। इसको लगाने के लिए यहाँ पर आपको छह कैप दिखाई दे रहे हैं। इन छह कैप को आपको खोलना है। अब ये वाटर लेवल है, इस वाटर लेवल को आप यहाँ पर रख दीजिए आप। आइए दोस्तों, अब अपन को यहाँ पर कनेक्शन करना है बैटरी का। 12 वोल्ट ही करंट है, झटका नहीं लगेगा, लेकिन सेफ्टी फर्स्ट, शूज पहन के ही काम करना है आपको। बैटरी को नीचे नहीं रखना, ये सिर्फ डेमो है। आपको हमेशा किसी तख्ते के ऊपर यानी कि लकड़ी के ऊपर रखना होगा। अब हम इस inverter को एप्लीकेशन के जरिए एक्सेस कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ती है, luminous कनेक्ट। ये आपको एंड्रॉयड या फिर आईओएस दोनों में उपलब्ध है। आप इसे डाउनलोड कर लीजिए, फिर साइन अप कर लीजिए। साइन अप करने के बाद अब यहाँ पर आपको ऐड प्रोडक्ट करना है। ऐड प्रोडक्ट करने के बाद जो inverter है आपका, जैसे आईक्रूज सीरीज का है तो आईक्रूज क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आप कंटिन्यू कीजिए। आपको इसको कनेक्ट करने के लिए luminous का डोंगल परचेस करना पड़ता है, उसके बाद ही कनेक्ट कर पाएंगे। और अब देखते हैं अपन कि इस एप्लीकेशन के जरिए अपन क्या-क्या देख सकते हैं। इस एप्लीकेशन में आप दो मोड देखेंगे, एक तो inverter मोड और दूसरा देखेंगे आप मेंस मोड। inverter मोड में आप ये देख पाएंगे जब आपका inverter ऑन है तब कितना परसेंटेज आपके inverter पर लोड चल रहा है, कितना परसेंटेज आपकी बैटरी अवेलेबल है और कितना बैकअप टाइम और करंट लोड है इसमें। अगर आप मेंस मोड में हैं, जब आपके पावर सप्लाई अवेलेबल है, तब आप इसमें कितना परसेंटेज बैटरी चार्ज है, time remaining full charge battery यानी कि आपकी बैटरी चार्ज होने में कितना समय और लगेगा और इनपुट वोल्टेज कितना है, वो सब कुछ इसमें देख पाएंगे। इसमें आप एक साल का लास्ट पावर कट ट्रेंड्स भी आप इसमें देख सकते हैं।
अगर इस inverter की बाइंग प्लेटफॉर्म की बात करते हैं, यानी कि आप कहां से खरीद सकते हैं, तो आप घर बैठे भी आप खरीद सकते हैं। जो luminous की आधिकारिक वेबसाइट है luminous इंडिया डॉट कॉम, और इसके साथ में ही बहुत सारी ई कॉमर्स वेबसाइट है, जैसे अमेजोन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, बहुत सारी जो वेबसाइट्स हैं उसके ज़रिए भी आप इसको खरीद सकते हैं। साथ ही में गली-गली में डीलर डिस्ट्रीब्यूटर है, वहां से भी आप इस inverter को खरीद सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। वीडियो को कर दीजिए लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, साथ में ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल है या फिर कोई भी आप, अ, इसके बारे में और भी जानकारी ज-, चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। जय भारत, जय राजस्थान, वंदे मातरम।